जय श्री गणेश मित्रों। मित्रों, दक्षिण भारत में गणेश चतुर्थी पर गणेश जी को स्थापित करके कुछ दिन पश्चात विसर्जित करके उनको विदाई दी जाती है। ये त्यौहार मूल रूप से दक्षिण भारत का ही है, परंतु गणेश जी के प्रति आस्था और प्रेम के वशीभूत होकर उत्तर भारत में भी काफ़ी संख्या में इसे मनाने लगे हैं। गणेश जी से संबंधित एक छोटी सी कहानी का वर्णन मिलता है, जिसके अनुसार एक बार नारद जी ने शिव जी को एक आम भेंट किया जो चमत्कारी था, जिसे खाने से बुद्धि का बहुत अधिक विस्तार संभव था। शिव जी ने इसे अपने पुत्रों को देना चाहा, परंतु आम एक पुत्र दो। तो उन्होंने अपने दोनों पुत्रों से कहा, जो पूरे संसार का चक्कर लगाकर उनके पास पहले पहुंचेगा वो ही इस फल को पाएगा। ये सुनते ही कार्तिकेय जी ने तुरंत अपने मोर पर सवार होकर पूरे संसार की परिक्रमा करनी प्रारंभ कर दी। गणेश जी उठे और अपने माता-पिता की परिक्रमा करके बोले, मेरा संसार तो आप ही हैं, क्योंकि ये संसार तो आपकी इच्छा की परिणति मात्र ही है। इस प्रकार आप ही तो संसार हैं। अब प्रसन्न होकर शिव जी ने आम गणेश जी को दे दिया। जब कार्तिकेय जी पहुंचे तो ये जानकर बहुत नाराज हो गए और कैलाश से दक्षिण भारत की ओर चले गए। उन्हें मनाने के लिए गणेश जी भी दक्षिण की तरफ गए और आठ दस दिन वहां रुके, परंतु कार्तिकेय माने नहीं और वहीं बस गए। तो गणेश जी वापस आ गए। इस प्रकार गणेश जी दक्षिण में दस दिन मेहमान बनकर रहे और उनके वापस आने के प्रतीक के तौर पर उनका विसर्जन किया जाता है। क्योंकि गणेश जी का निवास उत्तर भारत में स्थित हिमालय के कैलाश पर्वत पर उनके माता-पिता के साथ ही है, इसीलिए उत्तर भारत में दीपावली पर गणेश जी की पूजा अर्चना करके उन्हें पूरे साल, पूरे जीवन, सदा सर्वदा अपने घर में विराजित किया जाता है। वो दक्षिण के मेहमान हैं, परंतु उत्तर के तो वो मालिक ही हैं ना। उत्तर भारत उनका स्थायी निवास है। उत्तर भारतीय अपने मालिक का उसी के घर में विसर्जन क्यों कर रहे हैं और उन्हें अगले बरस आने के लिए क्यों कह रहे हैं? अगर उन्हें अगले बरस बुलाएंगे तो दीपावली पर किसकी पूजा करेंगे? किसी की देखा देखी कुछ भी करना उचित नहीं है, इसलिए उनका विसर्जन सिर्फ दक्षिण भारत में ही किया जाना चाहिए। ये मेरी सोच है। आप अपनी सोच के अनुसार कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हैं। जो मेरी सोच से सहमत हो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। अगर ये जानकारी आपको उचित लगी हो, सही लगी हो, तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।